हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे कुरकुरे चीज़ पनीर समोसा। तो बाज़ार से भी बढ़िया समोसा पट्टी के साथ बनाएंगे। अगर एक बार आप इस तरीके से समोसे बनाओगे तो बार-बार बनाओगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दी गई हुई घंटी दबाएं ताकि नई-नई रेसिपी के नोटिफिकेशन आए। तो पहले हम समोसा पट्टी के लिए आटा गूंद लेंगे। तो उसके लिए हम एक बाउल में डेढ़ cup maida, तो वज़न से 200 ग्राम maida है, उसमें तीन चौथाई टीस्पून जितना नमक डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम रोटी का आटा जैसा गूंदते हैं ऐसा आटा बना लेंगे। तो इधर मुझे आधा कप और ऊपर दो टेबलस्पून जितना पानी की ज़रूरत पड़ी है और आटा मैंने गूंद लिया है। आटे को अच्छे से हमें मसल लेना है। थोड़ा सा तेल डालेंगे, आधा टीस्पून जितना। वापस से हम आटे को अच्छे से मसल लेंगे और आटे को कवर करके 10 मिनट के लिए हम साइड में रखेंगे। तब तक हम स्टफिंग बना लेंगे। स्टफिंग के लिए एक बाउल में 125 ग्राम Paneer को कद्दूकस कर लेंगे। इधर हमें सबसे बड़ी जो जाली ग्रेटर में रहेगा उससे ही कद्दूकस करना है और Paneer हमारा थोड़ा ड्राई होना चाहिए, पानी में से तुरंत निकाल के आप उसे मत कद्दूकस करें। कप से मेजर करोगे तो एक कप जितना मैंने Paneer कद्दूकस करके लिया है। अभी हम उसमें Process cheese डालेंगे। तो आधा कप जितना मैं बड़ा-बड़ा कद्दूकस करके Process cheese मेजर करके डाल दूंगी, तो ऐसे। और साथ में ही आधा कप mozzarella cheese, इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा, एकदम चीज़ी समोसा बनेंगे। साथ में एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक चौथाई कप उबले हुए मकई के दाने, आधा कप बारीक कटे हुए धनिया। धनिया आप जब डालो तो बहुत पानी पानी नहीं होना चाहिए, ऐसे सूखा होना चाहिए। एक टेबलस्पून अदरक मिर्ची का पेस्ट, तीखी वाली मिर्ची और अदरक ज़्यादा डालें तो बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। एक टेबलस्पून बारीक कटी हुई कम तीखी वाली मिर्ची, इससे बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर, दो टीस्पून chili flakes डालेंगे और तीन चौथाई टीस्पून जितना नमक डालेंगे। तो इधर चीज़ में भी नमक रहता है तो आप ध्यान रख के डालें। अच्छे से सारी सामग्रियों को ऐसे मिला लेंगे। तो अभी मैंने मिक्स कर दिया है और हमारा स्टफिंग तैयार हो गया है। इसे हम साइड में रखेंगे और अभी हम जो आटा हमने गूंद के तैयार कर लिया है उसे भी 10 मिनट हो गया है। अच्छे से हम इसे वापस से थोड़ा मसल लेंगे और उसमें से।
छः एक ही साइज़ की सेम ही ऐसी लोइयाँ बना लेंगे। तो अगर आपको छोटे समोसा बनाने हैं तो आठ भी बना सकते हो। दो लोइयाँ ले लेंगे, maida लगा लेंगे और हम दोनों को सेम साइज़ की पूरी छोटी छोटी पूरियाँ में बेल लेंगे। तो ऐसे तो एक ही साइज़ होनी चाहिए, वो ध्यान रखें। अभी हम दोनों पूरी पर तीन से चार बूंदे तेल की अच्छे से लगा देंगे। तो किनारे ऊपर आए ऐसे अच्छे से लगाना है तो ऐसे। और अभी हम दोनों पूरियों की तेल साइड जो है उस पर हम maida लगा देंगे ऐसे। तो अच्छे से maida भी लगाना है। और अभी हम एक maida वाली जो साइड है उस पर दूसरी maida वाली साइड वाली पूरी लगा देंगे, अच्छे से ऐसे चिपका देंगे और ऐसे फैला देंगे। और अभी हम सूखा आटा छिड़क के, maida छिड़क के हम बड़ी रोटी की तरह इसे बेल लेंगे। जितना आप बड़ा इसे बेल सको उतना हमें बड़ा इसको बेलना है। तो maida मैंने लगा लिया है और ध्यान रखें किनारियाँ चिपके नहीं, ऐसे हमें इसे बेलना है। और बेलते टाइम हम दोनों साइड इसे बेलेंगे तो साइड चेंज करते हुए हम बड़ी रोटी की तरह इसे बेलेंगे। किनारियाँ भी अच्छे से आप बेलिए और आप देख सकते हो बड़ी रोटी की तरह मैंने बेल लिया है। अभी हम इसे हल्का सा ऐसे खींचेंगे, बहुत ही हल्के हाथ से थोड़ा ऐसा खींच लेंगे और जितना आप इसे पतला बेल सको उतना पतला आपको इसको बेलना है। किनारियाँ मोटी ना रह जाए वो भी आपको ध्यान रखना है। अभी मैंने डोसा का तवा गरम कर लिया है। गरम हो जाए, गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे, रोटी डालेंगे और उसे जब भी ऐसा आप तुरंत ही डाल के उसे थोड़ा और खींच लीजिए। आप देख सकते हो बढ़िया सा हो गया है। 30 सेकेंड के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पर, मीडियम हाई फ्लेम पर इसे सेके साइड चेंज कर देंगे और दूसरी साइड भी हम इसे 30 सेकेंड के लिए सेक लेंगे। और अभी दोनों साइड से सिक जाए, आप इसे हल्का हाथ में ले लीजिए। तो अभी ऐसा आप देख सकते हो हल्का सिर्फ हाथ में लेके इसको आप ऐसे करोगे तो ये सेपरेट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो बढ़िया तरीके से दोनों रोटी सेपरेट हो गई है। और रोटी को हम कैसरोल में बंद डब्बे में आप रखें ताकि ये सूख ना जाए। इसी तरीके से हम दूसरी रोटियां भी सेक लेंगे। तो इसे बंद डब्बे में ही रखना है, वो आपको ध्यान रखना है, नहीं तो सूख जाएगी तो समोसा जब आप फोल्ड करोगे तो रोटी टूटेगी, तो आप ध्यान रखिएगा। तो ऐसे आप देख सकते हो तैयार है। मैंने तीनों रोटियां ऐसी बड़ी-बड़ी बेल के छः रोटी तैयार कर ली है। अभी जो सेकी है उसे रोटियों को मैंने कैसरोल में से निकाला है। चार एक साइज़ में है तो हम ऐसे एक के ऊपर एक रख देंगे और साइड में जो ज़्यादा मोटी किनारियाँ हो वो पतली पतली ऐसे काट लेंगे। और अभी हम उसमें से समोसा पट्टी काटेंगे। तो ऐसे चार समोसा पट्टी कट होगी। तो हमें तीन बार कट करना है तो चार रेडी हो जाएगी। इसे सेपरेट कर देंगे। और अभी हम ऐसे सेम ही साइज़ में हमें कट करना है तो ऐसे हम इसे वापस से रख देंगे और कट कर लेंगे। और जो ये चार रोटियां है उसमें से आपकी सोलह समोसा पट्टी तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हो इसी तरीके से मैंने काट लिया है। और जो समोसा की रोटी की साइड्स की पतली पतली जो साइड बच जाएगी उसे भी आप रखिए। इसे आप फ्राई करके खाओगे नमक मिर्ची डाल के तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो समोसा पट्टी हमारी तैयार है। तो थोड़ी छोटी है थोड़ी बड़ी है, पर समोसा छोटे बड़े इस साइज़ में आपके बनेंगे। तो आप देख सकते हो बढ़िया से हमारी पट्टी बनके तैयार हो गई है। इसी तरीके से जो दो रोटी छोटी है उसमें से मैं तीन समोसा पट्टी ऐसे काट लूँगी और आप देख सकते हो ये भी तैयार हो गई है। तो अभी हम सारी समोसा पट्टियों को कैसरोल में रखेंगे। तो आपको ध्यान रखना है उसे सूखा नहीं होने देना है। और अभी हम maida तीन से चार टेबलस्पून जितना ले लेंगे, उसमें चार से पाँच टेबलस्पून जितना पानी डाल के स्मूथ ऐसा घोल बना लेंगे। तो ये हमें समोसा चिपकाने में काम आएगा, इसलिए हमें ये तैयार करना है। तो इसे अभी मैं साइड में रखूँगी। अभी हम समोसा फोल्ड करेंगे। तो पट्टी को हमें ऐसे रखना है, समोसा पट्टी को ऐसे वी शेप देंगे और दूसरी साइड से भी हम ऐसे उठा के उसे भी वी शेप देंगे और दूसरी जो बॉर्डर है उस पर हम ऐसे रखेंगे। अभी ये कॉर्न बन गया, इसे हम सीधा कर देंगे, हाथ में ले लेंगे और अभी इधर हम स्टफिंग करेंगे। तो एक से दो बड़े चम्मच जितना, अगर आप पहली बार समोसा बना रहे हो तो कम ही स्टफिंग डालें, ज़्यादा बहुत मत डालें। तो इधर मैंने डेढ़ टेबल स्पून जितना स्टफिंग डाला है। अभी हम समोसा को पैक करने के लिए जो लई हमने बनाया है वो हम किनारे पर ऐसे लगाएंगे ऐसे, और इधर हम कोना ऐसे समोसा का ट्रायंगल देंगे और सीधा हम चिपका के समोसा को साइड चेंज कर देंगे। जो बची हुई साइड है उस पर भी हम लई लगाएंगे और ऐसे हम इसे चिपका देंगे। तो इधर भी हमें कोना ऐसे करना है समोसा का। तो आप देख सकते हो तीन कोने वाला, तो ऐसा हमारा patti samosa तैयार है। तो इसी हिसाब से मैं दूसरे समोसे भी आपको बता दूंगी। तो एकदम सिंपल है। पट्टी को ऐसे रख के वी शेप बनाएंगे, वापस से दूसरी साइड से भी वी शेप। कॉर्न बन गया हमारा, सीधा कर लेंगे हम इसे। अगर स्टफिंग ज़्यादा आपको भरना है तो ऐसे किनारी इस तरफ से ये बॉर्डर पे रख दीजिए, हाथ में ले लीजिए और उसमें स्टफिंग अगर ज़्यादा भरना है तो इस हिसाब से भरिए और लई लगा के वापस से ऐसे इसे शेप दे दीजिए, किनारियों पर लई लगाएंगे और समोसा का हम तीसरा कोना, तो एक भी कोना खुला नहीं रहना चाहिए, ऐसे समोसा हमारे पैक हो गए। तो इस तरीके से मैं सारे समोसे तैयार कर लूँगी और मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल एक बार गरम हो जाए, गैस की फ्लेम मीडियम करेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम समोसा डालेंगे। अगर तेज़ आंच रही तो आपके समोसा पर बबल आएंगे, तो वो आप ध्यान रखें। तो हम समोसा को मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए एक साइड हम इसे फ्राई करेंगे। दो मिनट के बाद हम साइड चेंज करके दूसरी साइड भी हम दो मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे और बाद में हल्का गोल्डन कलर आ जाए तब तक हमें इसे फ्राई करना है। शुरू में आप ध्यान रखें, गैस की फ्लेम स्लो ही रखें, बाद में थोड़ी सी मीडियम जब ये ऐसे हल्के गोल्डन हो जाए तब आप कर सकते हो। अंदर तक चीज़ भी मेल्ट होगा और बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। तो आप देख सकते हो समोसा हमारे तैयार है। हम इसे किचन पेपर पर निकालेंगे और इसी तरीके से हम सारे दूसरे समोसे फ्राई कर लेंगे। तो patti samosa बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको थोड़ी प्रिपरेशन ज़्यादा करनी पड़ेगी। अगर आप एक बार घर पे इस तरीके से समोसे बनाओगे तो बार-बार बनाओगे। आप अलग-अलग स्टफिंग वाले ये patti samosa से समोसा बना सकते हो। तो आप देख सकते हो बढ़िया सा कलर आया है। तो थोड़ा हम जल्दी बाहर निकालेंगे क्योंकि ये गर्म होता है तो भी हल्का कलर चेंज करेगा। तो हमारे बढ़िया से patti samosa, इस रेसिपी से आप बाईस जितने समोसे, अगर आपकी रोटी तीसरी भी अगर मेरी बड़ी हुई होती तो चौबीस समोसे बनते। तो आप देख सकते हो मैं समोसा आपको एक खोल के भी बता दूंगी। तो बढ़िया से क्रिस्पी है और अंदर से चीज़ भी मेल्ट हो गया है। आप इसे अकेले ही खाइए या फिर टमाटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हो। तो बाहर से अगर आपने समोसे खाए हैं पर घर पे कभी cheese paneer samosa नहीं बनाए तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.